Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पर कंप्यूटर के ट्वेंटी Questions की प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो अधिक टाइम नहीं लगेगा, हम लोग जल्दी से इसको इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ज्ञात सॉफ्टवेयर बग के लिए बिना किसी प्रभार के सामान्यतः इंटरनेट पर उपलब्ध रिपेयर को क्या कहा जाता है? वर्सन, पैच, ट्यूटोरियल या फिर फेक, एफ ए क्यू है ना। तो इसे हम क्या कहेंगे? पैच कहा जाता है। Option B right answer. Next question है, कंप्यूटर के अन्य सभी कंपोनेंट की गतिविधियों को कोऑर्डिनेट करने वाला सीपीयू का भाग क्या कहलाता है? Motherboard, coordination board, control unit, arithmetic logic unit. तो इसे हम क्या कहेंगे? कंट्रोल यूनिट कहा जाता है। नेक्स्ट है, डम टर्मिनल्स में मॉनिटर और डैश होते हैं। तो जो डम टर्मिनल्स होते हैं उसमें मॉनिटर के साथ और क्या होता है? माउस, स्पीकर्स, कीबोर्ड या फिर माउस और स्पीकर्स। तो मॉनिटर और यहाँ पर माउस होता है। Option first is correct answer. Next है 94 नंबर क्वेश्चन, स्कैनर डैश को स्कैन करता है। किसको करता है? पिक्चर्स को, टेक्स्ट को, पिक्चर्स और टेक्स्ट दोनों को, ना तो पिक्चर्स और ना ही टेक्स्ट। तो स्कैनर आई थिंक सभी को यूज़ करते हैं ना, स्कैन करके स्कैनर का हम लोग यूज़ करते हैं। तो स्कैनर जो है पिक्चर्स को स्कैन करता है। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पर राइट आंसर होगा। और इसी चैनल पर झारखण्ड जीके के भी Questions की हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं और जीएस के Questions हो गए और साइंस के भी Questions की प्रैक्टिस की जा रही है। आप सभी को पता ही होगा JSSC CGL का जो एग्ज़ाम है ये कब होने वाला है, ट्वेंटी एट जैन और फोर फेब को, है ना। तो आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए। नेक्स्ट हमारा फाइव नंबर जो क्वेश्चन है इस सेशन का, डैश लगभग एक बिलियन बाइट्स होता है, किलोबाइट, बीट, गीगाबाइट या फिर मेगाबाइट। राइट आंसर होगा गीगाबाइट जो है ना लगभग एक बिलियन बाइट्स होता है। नेक्स्ट है ऑपरेटिंग सिस्टम अत्यधिक कॉमन टाइप का डैश सॉफ्टवेयर है। कैसा सॉफ्टवेयर है? कम्युनिकेशन का, एप्लीकेशन का सिस्टम या फिर वर्ड प्रोसेसिंग। राइट आंसर होगा ये सिस्टम होगा, ऑप्शन सी। सबसे बड़ा स्टोरेज यूनिट निम्नलिखित में से कौन सा है? तो स्टोरेज यूनिट जो है इनमें से कौन सा? गीगाबाइट, जीबी है, केबी है, एमबी है और टीबी है। तो राइट आंसर हमारा होगा ये टेराबाइट होगा, option D correct answer. Next है सेव डॉक्यूमेंट को क्या कहा जाता है? जो भी हम सेव करते हैं उस डॉक्यू-, डॉक्यूमेंट को क्या कहेंगे? फाइल, वर्ड, फोल्डर या फिर प्रोजेक्ट। तो सेव किया हुआ डॉक्यूमेंट को हम लोग फाइल कहते हैं। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर होगा। डिस्क को ट्रैक्स और सेक्टर्स में डिवाइड करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? उस प्रोसेस को क्या कहेंगे? ट्रैकिंग, फॉर्मेटिंग, क्रैशिंग और अलोटिंग है। राइट आंसर हमारा होगा फॉर्मेटिंग उसे कहा जाएगा। मॉनिटर और हार्ड ड्राइव जैसे पावर हंग्री कंपोनेंट को आइडल रखने पर डैश होता है। Hibernation, power down, stand by mode और शट डाउन प्रोसीजर। तो ये क्या होता है? स्टैंड बाय मोड हो जाता है। नेक्स्ट है डैश अनप्रोसेस्ड आइटमों का कलेक्शन है, इंफॉर्मेशन, डेटा, मेमोरी या फिर रिपोर्ट्स। तो डेटा जो है ना, ये अनप्रोसेस्ड आइटम्स का क्या होता है? कलेक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउस डैश सामान्यतः एरो के आकार में दिखाई देता है, इंडिकेटर और दर्शक के रूप में, मार्कर, मार्कर यहाँ पर होता है शायद, मीटर और पॉइंटर। तो माउस का जो एरो है वो कैसा हमें दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है पॉइंटर टाइप में, है ना। पॉइंटर, उससे उससे हम लोग क्या करते हैं? पॉइंटर ही करते हैं। किसी चीज़ पर ले जा करके कोई अगर सिलेक्ट करना होगा तो हम क्या करते हैं? क्लिक करते हैं ना। तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट है, सॉफ्टवेयर के डेस्क में कमांडो और ऑप्शनों की सूची होती है। सॉफ्टवेयर के कहाँ पर ये होता है? मेन्यू में, यहाँ पर मेन्यू होगा। नेक्स्ट है टाइटल बार, फॉर्मूला बार और टूल बार। तो ये कहाँ पर होता है? प्रेजेंट रहता है तो मेन्यू में होता है। ऑप्शन फर्स्ट मेन्यू या फिर मेनू क्या है यहाँ पर? ऑप्शन फर्स्ट होगा। नेक्स्ट है मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर को एक्सेस करने के लिए प्रयोक्ता प्रायः डैश का प्रयोग करते हैं, टर्मिनल, नोट, डेस्कटॉप या फिर हेड हेल्ड का। राइट आंसर होगा ये टर्मिनल का यूज़ किया जाता है। अगला हमारा जो प्रश्न है, निम्नलिखित निम्न में से कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? ऑप्टिकल डिस्क का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है? Digital versatile disc, magnetic disc, memory disc या फिर डेटाबेस डिस्क डिस्क। तो राइट आंसर हमारा होगा इसका option first digital versatile disc होगा। सीपीयू का प्रमुख कार्य क्या है? इसका मेन फंक्शन क्या है सीपीयू का? प्रोग्राम अनुदेशों पर अमल करना, डाटा या फिर जो जानकारी है भावी प्रयोग हेतु स्टोर करना, डाटा और जानकारी प्रोसेस करना, दोनों ए और सी। राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन डी ए और सी। तो देख लेते हैं ए और सी में क्या है। प्रोग्राम अनुदेशों पर अमल करना और डेटा और जानकारी प्रोसेस करना, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। आपकी पहचान या फिर आइडेंटिटी को गलत दिखलाने या झुठलाने के जरिए व्यक्तियों द्वारा डैश प्रयास है ताकि आपसे गोपनीय सूचनाएं प्राप्त की जा सके। Phishing tips, computer viruses, spyware, scams या फिर वायरस। राइट आंसर होगा ऑप्शन फर्स्ट फिशिंग ट्रिप्स होगा। नेक्स्ट है प्रोसेसिंग डिवाइस या फिर जो उपकरण है का प्रोसेसिंग डिवाइस है उसका एग्जाम्पल होगा कौन सा? चुंबकीय magnetic ink reader, tablet, PC, विशेष कार्य कार्ड या फिर स्कैनर्स। क्या होगा? Tablet, PC right answer. Next question है, निम्न में से कौन से प्रकार का कंप्यूटर सॉफ्टवेयर खरीदा नहीं जा सकता है? Off the shelf, tailor made, custom विकसित, ऑफ द शेल्फ बदलाव सहित। करेक्ट आंसर कस्टम विकसित होगा। नेक्स्ट है, यदि प्रोसेसर का वर्ड साइज छः बिट्स वाले वर्ड साइज की तुलना में बत्तीस बिट्स हो तब एक बार वह डैश प्रोसेस कर सकता है। दो गुना इतना, आधा गुना, एक चौथाई या फिर उतना ही मात्रा। तो ये दो गुना इतना प्रोसेस कर सकता है। तो ट्वेंटी Questions हो गए और पेपर थ्री में भी JSSC CGL का जो एग्ज़ाम होने वाला है पेपर थ्री में भी ट्वेंटी Questions ही आने वाले हैं, ठीक है। और झारखण्ड जीके से चालीस Questions आएंगे, तो इस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है और वर्क करके एग्ज़ाम देने के लिए जाना होगा। और जो सामान्य अध्ययन है जीएस से Questions रहेंगे थर्टी। और एक बार आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि पेपर सेकंड में किसका कौन सा सब्जेक्ट है, है ना, तो कमेंट कर दीजिएगा और इस सेशन को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर विजिट करते रहिएगा। ओके।